बॉलीवुड के दो मशहूर कलाकार मिथुन चक्रवर्ती और Hema Malini ने कई फ़िल्मों में साथ काम किया। दोनों बॉलीवुड का बड़ा नाम रहे हैं और आज दोनों ही राजनीति में भी सक्रिय हो चुके हैं। मिथुन और हेमा दोनों एक्टर्स भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं। जहाँ Hema Malini मथुरा से दूसरी बार लोकसभा सांसद बनी तो वहीं मिथुन चक्रवर्ती ने बंगाल चुनाव के मद्देनजर बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की, जिसके चलते दोनों के बीच काफ़ी बहस हो गई थी। लेकिन बावजूद इसके, ये दो मशहूर कलाकार आज एक दूसरे के साथ एक गहरा बॉन्ड शेयर करते हैं, जिसके बारे में शायद ही किसी को पता हो। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इन दोनों के बीच छिपे हुए रिश्ते से रूबरू करवाएँगे। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। साथ ही इन दो बेहतरीन कलाकारों के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बॉलीवुड के लोकप्रिय अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती अपने करियर में जहाँ एक से बढ़कर एक कई सुपरहिट फ़िल्मों में काम करके लोगों के दिलों में राज कर रहे हैं। तो वहीं बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल Hema Malini भी अपने अच्छे प्रदर्शन के साथ साथ अपनी खूबसूरती के चलते लोगों की पहली पसंद बन चुकी हैं। लेकिन अगर बात करें दोनों के छिपे हुए रिश्ते के बारे में तो दोनों एक दूसरे के साथ आज देवर और भाभी का रिश्ता साझा करते हैं। जी हाँ, भले ही दोनों के बीच कितनी भी ज़्यादा बहस क्यों ना हो गई, पर दोनों एक दूसरे को भाभी और देवर ही मानते हैं। हालाँकि खबरों के अनुसार एक समय में हेमा और मिथुन के बीच खूब लड़ाई हुई थी, जिसके चलते दोनों के बीच बातचीत भी बंद हो गई। और ये मामला था साल 1988 का, जब दोनों गलियों का बादशाह नाम की फ़िल्म में साथ काम कर रहे थे। उन दिनों जहाँ मिथुन बहुत बड़े स्टार थे तो वहीं हेमा का स्टारडम उस वक्त उनसे बेहद कम था। फ़िल्म में दोनों के बीच कई बोल्ड सीन्स भी फिल्माए गए। तब की मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फ़िल्म के डायरेक्टर से मिथुन ने कहा था कि Hema Malini के मुकाबले उनके सीन्स ज़्यादा रखें। उन्होंने कहा था कि हेमा के कुछ सीन्स आप फ़िल्म से हटा दीजिए। डायरेक्टर संग मिथुन की इस बातचीत का पता जब हेमा को लगा तो वो काफ़ी नाराज़ हुई और उन्होंने और पता किया तो पता चला कि मिथुन के साथ फिल्माए गए कुछ बोल्ड सीन्स को भी फ़िल्म से हटा दिया है। जिसके बाद हेमा गुस्से में मिथुन और डायरेक्टर के पास पहुँची और चिल्लाते हुए कहने लगी, जब वैसे इंटीमेट सीन फ़िल्म में रखने नहीं थे तो फ़िल्म आए क्यों? क्या एक तरह का शोषण नहीं? वहीं मिथुन और डायरेक्टर ने Hema Malini से कहा, जिन सीन्स की फ़िल्म में ज़रूरत नहीं लग रही थी, उन्हें ही हटाया गया है। इस पर हेमा ने कहा, आप दोनों के बीच की सारी बातचीत मुझे पता है और मैं ये भी जानती हूँ कि मेरे ही सीन क्यों हटे। बाद में हेमा ने फ़िल्म के दूसरे एक्टर राजकुमार से भी इस पूरे मामले की शिकायत की थी। राजकुमार ने भी डायरेक्टर की डांट लगाई। उस फ़िल्म के बाद मिथुन और Hema Malini के बीच लंबे समय तक कड़वाहट बनी रही थी। लेकिन धीरे धीरे दोनों अपनी पुरानी लड़ाई को भूलकर एक दूसरे के साथ भाभी और देवर का रिश्ता रखने लगे। हालाँकि हेमा मिथुन की सगी भाभी नहीं है, पर मिथुन शुरू से ही Hema Malini के पति धर्मेंद्र को अपना भाई मानते हुए आ रहे हैं। इसलिए मिथुन ने हेमा को अपनी सगी भाभी का दर्जा दिया और अब वो भी मिथुन को अपना देवर मानती है। साथ ही धर्मेंद्र भी मिथुन को अपना छोटा भाई का दर्जा देते हैं। वेल तो आपको मिथुन चक्रवर्ती और Hema Malini के इस रिश्ते के बारे में जानकर कैसा लगा? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ और साथ ही बॉलीवुड जगत से जुड़ी ऐसी धमाकेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।